असावटी गांव में बूथ कैप्चरिंग से ही जुड़ी हुई आपको बता रहे हैं। इस घटना को लेकर बड़ी खबर, avtar singh bhadana ने जिला निर्वाचन अधिकारी को शिकायत कर दी है। इस पूरे मामले की भड़ाना ने कई बूथों पर फिर से मतदान कराने की मांग की है। उन्होंने बूथ कैप्चरिंग के आरोप लगाते हुए सीधे निर्वाचन आयोग में शिकायत की है। भड़ाना ने बीजेपी पर गड़बड़ी के, झगड़े करने के, बूथ कैप्चरिंग के गंभीर आरोप लगाए हैं। मेवला एनएच टू के बीएन स्कूल में गड़बड़ी के गंभीर आरोप लगाते हुए avtar singh bhadana ने मांग की है कि नवादा और असावटी गांव समेत इन तमाम पोलिंग बूथ पर दोबारा मतदान की प्रक्रिया होनी चाहिए। इलेक्शन कमीशन ने avtar singh bhadana ने ऑफिशियली अब शब शिकायत की है, तो इस मामले में इलेक्शन कमीशन का रुख क्या होता है, आगे क्या कुछ इस घटनाक्रम में देखने को मिलता है, वो फिलहाल इंतजार करना पड़ेगा, क्योंकि इलेक्शन कमीशन का रुख जांच पड़ताल करने के बाद ही सामने आएगा। avtar singh bhadana की ओर से ऑफिशियली शिकायत की जा चुकी है। मेवला एनएच टू के बीएन स्कूल समेत avtar singh bhadana ने शिकायत में लिखा है कि नवादा और असावटी गांव के पोलिंग बूथ में गड़बड़ी हुई है। उन्होंने बीजेपी पर गंभीर आरोप लगाए। बीजेपी पर उन्होंने झगड़ा करने के, बूथ कैप्चरिंग करने के ऐसे गंभीर आरोप लगाए हैं और जिला निर्वाचन आयोग में ऑफिशियली शिकायत कर दी avtar singh bhadana ने। और उनकी मांग है कि इन तमाम पोलिंग बूथ पर जहां पर गड़बड़ी की आशंका है वहां पर मतदान दोबारा कराया जाए। और इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता राजेंद्र दहिया जुड़ गए हैं। राजेंद्र, क्या जानकारी मिल पाई? avtar singh bhadana शिकायत लेकर पहुंचे चुनाव आयोग, क्या कुछ हुआ?
जी बिल्कुल, मैं आपको बता दूं कि avtar singh bhadana ने बाकायदा शिकायत भी की और मांग भी की है कि वहां पर दोबारा से चुनाव होना चाहिए। साथ ही जो सदर एसएचओ पलवल, उनसे हमारी बात हुई, उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि एक व्यक्ति को जो गिरिराज नाम का था जिसने बटन दबाया था मशीन पर जाकर, उसको गिरफ्तार कर लिया है और साथ ही उसके खिलाफ मामला भी यहाँ पर दर्ज किया गया है।
जी राजेंद्र, क्या ये साफ हो पाया है कि आखिर ये व्यक्ति था कौन?
जी
क्या ये किसी पार्टी का नुमाइंदा था? कौन था ये?
देखिए, इस बात के जब हमने उनसे जानना चाहा तो उन्होंने साफ तौर पर मना कर दिया। जांच की बात कहकर वो बात को टाल गए। हालांकि जो आरोपी है उसको गिरफ्तार कर लिया और उससे पूछताछ की जा रही है, आखिर वो किसके इशारे पर काम कर रहा था। जी
जी चलिए राजेंद्र, ये तो एक पोलिंग बूथ का सबूत है, लेकिन यहाँ avtar singh bhadana ने फरीदाबाद के कई पोलिंग बूथ्स का जिक्र किया है और दोबारा वहां पर मतदान की मांग की है।
जी बिल्कुल, मैं आपको बता दूं, चार स्थानों पर उन्होंने मांग की है कि वहां पर दोबारा से चुनाव होना चाहिए और उनको कहीं ना कहीं लगता है कि इन बूथों पर घपलेबाजी की गई है, जिसमें कहीं ना कहीं बीजेपी को वोट डाला गया है बेईमानी करके, तो उन्होंने ऐसे आरोप यहाँ पर लगाए हैं। लेकिन देखना होगा कि क्या प्रशासन इस बात को कितना अमल करता है और कब तक इन बातों को अमल में लाता है और दोबारा से यहाँ पर चुनाव होने की क्या संभावनाएं बनती हैं, प्रशासन क्या संज्ञान लेता है, ये सारी बातें अभी प्रशासनिक अधिकारियों के बयान के बाद ही साफ हो पाएगी।
जी जी। जी।
जी।
चलिए, इंतजार रहेगा इलेक्शन कमीशन का क्या रुख इन शिकायतों के बाद। बहुत बहुत शुक्रिया आपका राजेंद्र तमाम जानकारी के लिए। avtar singh bhadana अपनी शिकायत लेके सीधा निर्वाचन आयोग पहुंचे हैं। अब देखते हैं कि निर्वाचन आयोग का इन सब घटनाक्रमों पर क्या रुख होता है, आगे क्या कार्रवाई होती है। फिलहाल ये जो शख्स आप देख रहे हैं इस वीडियो में, जिसने इन महिलाओं के मत का प्रयोग खुद किया है, इस शख्स की गिरफ्तारी हो गई है। पृथला का असावटी गांव का पोलिंग बूथ है ये। avtar singh bhadana ने असावटी गांव समेत कुल चार जगहों को लेकर शिकायत की और उनकी मांग है कि इन सभी जगहों पर दोबारा मतदान कराया जाए। अभी फिलहाल ये साफ नहीं हो पाया है कि आखिर ये शख्स था कौन। पोलिंग स्टेशंस पर सरकारी कर्मचारियों के अलावा मतदाता मौजूद होता है और कुछ पार्टी के एजेंट्स भी मौजूद होते हैं जो निगरानी करते हैं कि मतदान ठीक से हो रहा है, कोई गड़बड़ी किसी पार्टी की ओर से नहीं हो रही। सवाल ये खड़ा होता है कि आखिर ये शख्स था कौन, क्या किसी पार्टी से ताल्लुक रखता था। कल हरियाणा में मतदान हुआ सभी दस सीटों पर, सभी जगहों पर शांतिपूर्ण तरीके से मतदान हुआ है, लेकिन कुछ घटनाक्रम ऐसे हुए हैं जिन पर इलेक्शन कमीशन से यही उम्मीद करेंगे कि वो सख्त से सख्त कार्रवाई करें। और इस खबर पर हमारे साथ न्यूज रूम से सीधा मुकेश मंडल जुड़े हैं। आ, मुकेश से सीधा जानेंगे। मुकेश, avtar singh bhadana शिकायत लेकर पहुंचे हैं और कुल चार जगहों का हवाला देते हुए कहा है कि यहां पर मतदान दोबारा कराया जाए। मुकेश।
बिल्कुल नंदिनी, देखिए avtar singh bhadana खुद कांग्रेस से लोकसभा प्रत्याशी हैं फरीदाबाद से, और उन्होंने कल भी एक शिकायत की थी जिसमें ये दिखाया गया था कि जो पर्चे होते हैं मतदान करने आप जाएंगे तो उससे पहले एक पर्चा मिलता है जिसपे आपका पोलिंग बूथ का एड्रेस सारी चीजें होती है। उस पर्चे के साथ जो चुनाव, चुनाव के टाइम पे बांटे गए हैं पर्चे, नरेंद्र मोदी की बात करें हम या कृष्णपाल गुर्जर की, तमाम लोग जो बड़े दिग्गज नेता हैं उनकी फोटो लगी थी।
जी।
तो कहीं ना कहीं चुनाव आयोग में भी शिकायत दी थी कि चुनाव जिस तरह से ये कर रहे हैं इसका उल्लंघन है चुनाव का, तो कहीं ना कहीं कल भी उन्होंने जब मतदान स्टार्ट हुआ उस टाइम भी उन्होंने शिकायत करवाई और जब जब आज वो वीडियो वायरल होती है उसके बाद जाकर कहीं ना कहीं जितने भी प्रत्याशी हैं वहाँ के, हम कांग्रेस की नहीं अलावा बात करें, हम इनेलो की बात करें, आम आदमी पार्टी की बात करें, तमाम जो लोग हैं, तमाम जो कार्यकर्ता, तमाम जो नेता हैं, उनमें काफ़ी रोष है। उनका साफ कहना है कि इस तरह से किसी खास पार्टी के जो व्यक्ति हैं वो अपना अधिकार दिखाते हैं, वो अपना प्रशासन पे दबाव किस तरह से है वो दिखाकर इस तरह से काम करवाते हैं। और हालांकि एक वीडियो वायरल हुई है, लेकिन उनका आरोप है कि चार ऐसे बूथ है, फरीदाबाद की बात करें तो चार ऐसे बूथ है जहां पे इन घटनाओं को अंजाम दिया गया। हालांकि जो वीडियो है एक बूथ का है, असावटी जो है पृथला में, उसी का वीडियो वायरल हुआ है।
जी जी
लेकिन अब जाकर कहीं ना कहीं चुनाव आयोग को भी संज्ञान लेना चाहिए। हालांकि चुनाव आयोग की तरफ से फरीदाबाद जो चुनाव आयोग है उनकी तरफ से कह दिया गया है कि जो व्यक्ति था दिख रहा है वीडियो में उसको हमने गिरफ्तार कर लिया, लेकिन सवाल वही उठता है कि गिरफ्तारी के बाद आ, क्या ये सारी चीजें खत्म हो जाएगी? जबकि आप कहते हैं कि चुनाव को लेकर हमारी पूरी तैयारी है, प्रशासन के वहाँ लोग मौजूद हैं, पुलिस फोर्सेज वहाँ मौजूद है, जो पोलिंग बूथ पे हमारे अधिकारी मौजूद है, लेकिन उसके बावजूद भी जिस तरह से पोलिंग बूथ पे इस घटना को अंजाम दिया गया तो कहीं ना कहीं सवाल खड़ा करता है कि सरकार की लापरवाही है, चुनाव आयोग की लापरवाही है, या जो वहां पे लोकल प्रशासन है उनकी लापरवाही है। इस तरह से जो वीडियो वायरल हुआ, हालांकि एक जगह से वीडियो वायरल हुई, लेकिन आपने रोहतक का भी देखा होगा कल जिस तरह से वहां पे दीपेंद्र हुड्डा ने भी आरोप लगाया कि बूथ कैप्चरिंग की कोशिश की गई है यहाँ पे।
जी जी जी
उसके अलावा हिसार साइड की हम बात करें वहां पे भी छोटी मोटी जो घटनाएं हैं वो सामने आती नजर आ रही है। लेकिन इसके बाद जब आज असावटी का वीडियो वायरल हुआ है और उसके बाद जाकर कहीं ना कहीं जो ये पूरा हंगामा बरपा है, मीडिया में खबरें आई है, जिसके बाद जाकर प्रशासन ने उस व्यक्ति को गिरफ्तार तो कर लिया, लेकिन अभी तक वो ये कह रहे हैं कि हम जांच कर रहे हैं ये व्यक्ति कौन है, किस पार्टी से संबंध रखता है, आखिर इन्होंने इस घटना को कैसे अंजाम दिया।
जी
तो सारी चीजों को लेकर प्रशासन ने हालांकि पल्ला तो झाड़ लिया, अभी उन्होंने कह दिया हमने गिरफ्तार कर लिया, लेकिन गिरफ्तारी से बात नहीं बनती है। आपको पहले ही देखना चाहिए था कि पोलिंग जो बूथ है उसके अंदर कौन से व्यक्ति मौजूद है, वो वहां पे क्या कर रहे हैं, और जो महिलाएं मतदान केंद्र पे आई हैं मताधिकार का प्रयोग करने के लिए, उनका वोट वो पोलिंग एजेंट खुद डाल रहा है, तो कहीं ना कहीं वहां पे और भी जो अधिकारी था, यानी ये सारे जो वहां पे वीडियो में दिख रहे हैं अधिकारी, उनकी मिली भगत है।
जी बिल्कुल
कहीं ना कहीं जब जिस जिस तरह से पोलिंग बूथ पे ये खबर सामने आ रही है और वहां पे एक दो नहीं करीब बहुत सारे अधिकारी वहां पे पोलिंग एजेंट मौजूद हैं, अधिकारी मौजूद हैं, लेकिन उसके बावजूद भी इस तरह की घटनाएं कहीं ना कहीं सामने आना ला,
जी जी मुकेश, लेकिन ये ये सोचने वाली बात है कि ये कोई छोटा मोटा चुनाव नहीं था, लोकसभा के लिए मतदान हो रहा था, देश का सबसे बड़ा चुनाव है ये, प्रधानमंत्री चुन रहे हैं लोग अपना, और लोकसभा के चुनाव में मतदान के दिन इस तरह की घटनाएं होना, इस तरीके से आसानी से कोई व्यक्ति सीधे तौर पर कानून का उल्लंघन करते हुए, गैर कानूनी हरकत करते हुए बूथ कैप्चरिंग की कोशिश करता है, ये बेहद शॉकिंग घटनाक्रम है।
बिल्कुल, देखिए आपने लोकसभा की बात की, लोकसभा का चुनाव था और इसमें election commission of India, election commission of Haryana, तमाम जो चुनाव अधिकारी हैं उनकी सबकी निगरानी रहती है, सबकी निगाहें रहती है, जो किसी भी तरह से शांतिपूर्ण मतदान हो जाए, किसी भी तरह से कोई घटनाएं सामने आए, लेकिन उसके बावजूद भी इतने प्रशासन के लोग अधिकारी मौजूद थे, पुलिस प्रशासन वहां पे मोर्चा संभाली हुई थी, लेकिन इसके बावजूद भी इस तरह की घटनाएं काफी निराशाजनक है। और सबसे बड़ा सवाल ये उठता है कि प्रदेश में आप कहते हैं किसी भी तरह से जो चुनाव जो केंद्र है उस पर किसी भी तरह से शरारती तत्व नहीं आएंगे, कोई भी अनहोनी से निपटने के लिए हम तैयार है, लेकिन उसके बावजूद भी ये जो वीडियो सामने आया उसको लेकर अभी तक हालांकि हम चुनाव आयोग की बात करें, election of commission election commission of India की बात करें, उनके तरफ से कोई बात सामने नहीं आई।
जी
हालांकि जो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेटर है फरीदाबाद के, उन्होंने साफ कह दिया है कि हमने गिरफ्तार कर लिया। और हम इलेक्शन कमीशन ऑफ हरियाणा की बात करें, उनकी तरफ से भी बयान आ गया जिन्होंने उन्होंने कहा है कि हम जांच कर रहे हैं, जो भी इसके अलावा भी जो वहां पे आरोपी होगा उसके खिलाफ हम कार्रवाई करेंगे। लेकिन कार्रवाई करने से बात नहीं बनती है। avtar singh bhadana ने ठीक कहा कि चार जो बूथ है, जो चार पोलिंग स्टेशन है, उन पे दोबारा से पोलिंग होनी चाहिए, क्योंकि एक वीडियो सामने आता है उसके बाद जो तीन और अलग अलग बूथ है उसका वीडियो कोई सामने नहीं आता।
जी
लेकिन वहां पे जो महिलाएं हैं उन्होंने खुद कहा है कि हमें रोका गया, हमें जो हम जो हम वोट देने आए थे, हमारे वोट पहले से किसी ने डाल दी। तो कहीं ना कहीं जो तीन चार जो पोलिंग स्टेशन है, जैसा कि अवतार भड़ाना ने अपने शिकायत में कहा है, सरकार को संज्ञान लेना चाहिए, चुनाव आयोग को संज्ञान लेना चाहिए और हो सके तो फिर से उस पर मतदान करवाना चाहिए, क्योंकि ये बहुत बड़ी बात है जब आप एक एक वोट से हार जीत तय करते हैं और उसमें अभी आप जो महिलाएं, खास करके महिलाएं जिनको आप जागरूक करते हैं कि घर घर से बाहर आए, मतदान करें, मताधिकार का प्रयोग करें, लेकिन उसके बावजूद भी जब महिलाएं पोलिंग बूथ पे जाती हैं तो कहीं ना कहीं उनका जो वोट है पहले ही डल जाता है, या फिर वो जब डालने जाती है वोट तो वहां पे जो एजेंट मौजूद है वो किसी ना तरह किसी तरह से वो उस महिला के पास जाकर और वो वोट का जो इस्तेमाल महिला करने आती है उसका इस्तेमाल वो खुद पोलिंग एजेंट करते हैं अपने मनचाही पार्टी को फायदा पहुंचाने के लिए। तो कहीं ना कहीं चुनाव आयोग को संज्ञान लेना चाहिए, शिकायत पे जो शिकायत दी गई है प्रत्याशियों की तरफ से उस पर ध्यान ले, लेकर जो भी कार्रवाई बनती हो वो करना चाहिए और जो पोलिंग जहां से खबरें आई है वहां पे हो सके तो दोबारा से चुनाव करवानी चाहिए।
जी बिल्कुल मुकेश, और किसी व्यक्ति विशेष को गिरफ्तार करके चुनाव आयोग अपना पल्ला नहीं झाड़ सकता है। ये बिल्कुल जांच का विषय, इस पर जांच होनी चाहिए कि क्या इस तरीके की हरकतें कराने के पीछे किसी पार्टी से जुड़े, क्या किसी बड़े नेता का हाथ है, क्या किसी के इशारे पर इस तरीके से बूथ कैप्चरिंग की कोशिश की गई है हरियाणा के तमाम पोलिंग बूथ पर। इनको लेकर चुनाव आयोग को साफ करना चाहिए।
देखिए, पहले से ही जो संवेदनशील बूथ है, चाहे जहां पे दिग्गज की जो दिग्गज हैं जिनके बीच वहां पे टक्कर है, वहां पे खास तौर पे आपको ऐसी व्यवस्थाएं करनी चाहिए कि इस तरह से घटनाएं सामने आए ना आए। रोहतक की हमने बात की, रोहतक से भी आपने देखा था कल खबर आई थी जो मनीष ग्रोवर के जो लोग हैं वो कहीं ना कहीं पोलिंग बूथ पे जाते हैं, बूथ कैप्चरिंग की कोशिश करते हैं। फरीदाबाद की आपने खबर देखी, इस तरह से अलग अलग जिलों से खबर आ रही थी। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है फरीदाबाद में फरीदाबाद में कांटे की टक्कर है, क्योंकि avtar singh bhadana तीन बार सांसद रह चुके हैं, केंद्रीय मंत्री कृष्णपाल गुर्जर के से उनकी टक्कर है, आम आदमी पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष है नवीन जयहिंद, वो वहां से खुद चुनाव लड़ रहे हैं, बसपा एलएसपी के उम्मीदवार मनधीर सिंह मान है।
जी।
तो तमाम जो लोग हैं सबकी निगाहें फरीदाबाद की बात करें तो वहां पे ज्यादातर खासतौर पर इसलिए था क्योंकि वहां पे जाट और नॉन जाट की राजनीति पहले से चलती आ रही है और वोट में भी हमने इलेक्शन में भी देखा यही हावी रहा जाट और नॉन जाट। लेकिन उसके बावजूद भी जो बहुत सारे असावटी, ऐसा कहा जाता है असावटी जो है वो यमुना किनारे का है, हरियाणा का हिस्सा है, और वहां पे इस तरह से जो घटनाएं आती है तो कहीं ना कहीं वहां पे जो पुलिस प्रशासन थे वो मौजूद नहीं थे, या फिर जो मौजूद थे वो उनकी मिली भगत है, क्योंकि वीडियो में साफ दिख रहा है, वीडियो बनाने वाले शख्स ने साफ उसमें दिखाया है कि किस तरह से महिलाएं अंदर आती हैं, वो अपना नाम ढूंढती है और पहचान पत्र दिखाती है, उसके बाद मतदान देने जाती है। लेकिन ठीक उसी के बगल में एक व्यक्ति नजर आता है वीडियो में, वो जाके महिला के पास जाता है और जो मतदान है वो मताधिकार है उसका प्रयोग वो व्यक्ति खुद करता है, और बार बार तीन बार वीडियो में दिखाया गया है। तो कहीं ना कहीं जो हरियाणा के चुनाव आयोग है उनकी तरफ से भी कहा गया है कि तीन वोट हमें वीडियो में दिख रहे हैं जिसमें महिलाएं डालने आई है, लेकिन वो व्यक्ति जो वहां पहले से मौजूद है वो जाकर वोट डाल रहा है। तो ये सारी चीजें तो सामने आ गई, लेकिन इसके बाद सबसे बड़ा सवाल ये उठता है कि जो व्यक्ति वीडियो बना रहा है वो भी वहां मौजूद था, उसके अलावा जो भी वहां पे अन्य अधिकारी थे, पोलिंग एजेंट थे, वो सब वीडियो में नजर आ रहे हैं, तो किसी ने भी रोकने की कोशिश क्यों नहीं की? इसकी, इसका मतलब है कि जितने भी व्यक्ति हैं वहां पे सबकी मिली भगत है, सबकी मिली भगत से किसी विशेष जो व्यक्ति है, किसी विशेष पार्टी है, उसको फायदा पहुंचाने के लिए काम किया गया है। तो चुनाव आयोग को सख्त से सख्त कदम लेना चाहिए इस मामले पर।
जी। चलिए, शुक्रिया आपका मुकेश बहरहाल तमाम जानकारी के लिए। और चुनाव आयोग ने एक व्यक्ति को जो इस वीडियो में नजर आ रहा है उसको गिरफ्तार जरूर कर लिया है, लेकिन उम्मीद यही करेंगे कि चुनाव आयोग आगे इस पूरे मामले पर कार्रवाई करे और जनता के सामने अपना रुख साफ करे। avtar singh bhadana ने जो शिकायतें चुनाव आयोग में की हैं उनको लेकर भी चुनाव आयोग क्या कार्रवाई करता है ये भी इस बात का भी हमें इंतजार रहेगा, क्योंकि avtar singh bhadana ने एक नहीं फरीदाबाद के चार पोलिंग स्टेशंस का हवाला देते हुए मांग की है कि इन सभी पोलिंग स्टेशंस पर बूथ कैप्चरिंग की घटनाएं हुई हैं और यहां पर मतदान की प्रक्रिया दोबारा से होनी चाहिए। और इस पर हमारे साथ पलवल के एसपी नरेंद्र जी जुड़े हैं। नरेंद्र जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए। लेकिन सवाल आपसे मेरा यही है, पोलिंग बूथ पर बूथ कैप्चरिंग की घटनाएं की जो खबरें आई हैं, मैं आपसे जानना चाहती हूं सर, क्या लोकसभा चुनाव में इतना आसान हो गया है पोलिंग बूथ पर बूथ कैप्चरिंग करना?
अभी ऐसी कोई बूथ कैप्चरिंग और फोर्सफुल वोटिंग ऐसी कोई घटना पलवल और में सामने नहीं आई है। और अगर इस टाइप की कोई भी शिकायत तथ्यों के साथ में पलवल पुलिस को दी जाती है तो उसमें कड़ाई से संज्ञान लिया जाएगा।
जी सर, फरीदाबाद के पृथला के असावटी गांव का वीडियो वायरल हो रहा है। avtar singh bhadana जो कांग्रेस से प्रत्याशी हैं, उन्होंने ऑफिशियली शिकायत की है निर्वाचन आयोग में और प्रशासन पर गंभीर सवाल खड़े किए हैं और दोबारा मतदान के लिए मांग की है।
जी। जी।
सवाल ये खड़ा होता है कि प्रशासनिक अमला इतने महीनों से तैयारियां करता है, लेकिन कोई बाहरी व्यक्ति आकर, जैसा कि हम वीडियो में देख पा रहे हैं, वो महिलाओं के मत का खुद प्रयोग करता नजर आ रहा है।
हाँ हाँ। हाँ। हम्म,
महिलाएं वोट डालने आई हैं, लेकिन वो व्यक्ति उठकर बार-बार वोट डाल रहा है। तो क्या जी
नहीं, इस पृथला जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है उससे संबंधित जो शिकायत है अगर मेरे पास कोई आती है तो उसमें जरूर कार्रवाई की जाएगी। अब तक मुझे कोई पृथला से ऐसी कोई शिकायत प्राप्त नहीं हुई है।
पृथला के इस गांव की घटना को लेकर avtar singh bhadana ऑलरेडी शिकायत कर चुके हैं सर निर्वाचन आयोग में।
अच्छा, हाँ, तो जैसे ही आयोग से मेरे पास में कम्युनिकेशन आता है तो उसमें जरूर कार्रवाई की जाएगी।
चलिए, बिल्कुल उम्मीद आपसे यही होगी कि सख्त से सख्त कार्रवाई हो इस तरह की घटनाओं पर, क्योंकि आमजन जो अपने मत का प्रयोग करने जाते हैं उनका विश्वास उठ जाएगा लोकतांत्रिक व्यवस्था से अगर इस तरह की घटनाएं होंगी और इस पर प्रशासनिक अमला कोई कार्रवाई नहीं करेगा।
श्योर,
बहुत बहुत शुक्रिया सर आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए।
thank you, thank you.
ji तो साफ्टी गांव में बूथ कैप्चरिंग की शिकायत avtar singh bhadana ने ऑलरेडी ऑफिशियली कर दी है। अब देखते हैं, हालांकि पलवल के जो एसपी हैं उन्होंने ये कहा है कि अभी तक हमें कोई शिकायत मिली नहीं है, लेकिन जैसा कि उनको जानकारी दी गई avtar singh bhadana ऑलरेडी निर्वाचन आयोग में शिकायत कर चुके हैं। और ये जो व्यक्ति वीडियो में आपको दिख रहा है जो इन महिलाओं के मत का इस्तेमाल करता नजर आ रहा है, इसको गिरफ्तार कर लिया है, लेकिन एक व्यक्ति विशेष की गिरफ्तारी काफी नहीं, इस पर संज्ञान लेते हुए बड़ी कार्रवाई का इंतजार रहेगा। ये मामला पूरी तरीके से खुलना चाहिए जनता के सामने कि क्या किसी पार्टी विशेष का हाथ, क्या किसी नेता विशेष का हाथ इस तरह की घटनाओं के पीछे। न सिर्फ फरीदाबाद के एक पोलिंग बूथ की कहानी है ये, बल्कि रोहतक में भी दीपेंद्र हुड्डा ने बूथ कैप्चरिंग की शिकायत की है निर्वाचन आयोग में। लगातार आचार संहिता के उल्लंघन की खबरें भी हरियाणा में सामने आती रही हैं। तो इस तरह की घटनाएं जो हैं ये पूरी लोकतांत्रिक व्यवस्था को लेकर लोगों के मन में कहीं ना कहीं एक अविश्वास पैदा करती हैं, जो बिल्कुल भी ठीक नहीं है हमारे इस लोकतांत्रिक व्यवस्था के लिए। ऐसे में उम्मीद इन तमाम सरकारी सिस्टम, सरकारी बॉडीज से यही है कि अगर इलेक्शन कमीशन को इलेक्शन ठीक तरीके से करवाने के लिए बनाया गया है तो इलेक्शन कमीशन अपनी जिम्मेदारियों को ठीक से निभाए और इस तरह की घटनाएं अगर हुई हैं मतदान के दिन तो इस पर हम उम्मीद यही करेंगे कि इलेक्शन कमीशन इस पर कार्रवाई करते हुए किसी सकारात्मक समाधान के साथ सामने आए। बहुत बहुत शुक्रिया सभी का हमारे साथ जुड़ने के लिए। फिलहाल के लिए इस बुलेटिन में इतना ही।